Hello students, welcome to mind nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। चलो स्टार्ट करते हैं। आज हम लोग pharmacology का चैप्टर नंबर 4 का लेक्चर नंबर 3 है ना, हम लोग पढ़ रहे थे drug acting on central nervous system, जिसके अंदर आज हम लोग पढ़ने वाले हैं anticonvulsant drug. ठीक है, कुछ याद आ रहा है? फर्स्ट ईयर में पढ़ा था हमने इसका कुछ बारे में, इसके बारे में कुछ चीजें। तो मैं pharmacology की बातों को फर्स्ट ईयर से कोरिलेट करता हुआ चल रहा हूं, जिससे कि आप उसको भी साथ साथ में रिवीजन हो जाएगा, तो आपका एग्जिट एग्जाम की तैयारी का भी रिवीजन होता हुआ चलेगा। ठीक है, तो देखो मैंने यहाँ पे इसलिए साफ साफ मेंशन किया हुआ है कि आपको क्या करना है। <clears throat> See also chapter 5 lecture 4 pharmaceutical chemistry, जो मैंने पढ़ाया था उसका लेक्चर नंबर 4 देखें। अगर आपने मेरा लेक्चर नहीं देखा है तो उसको अब देख लें, उसमें बेसिक, बहुत ही बेसिक मैंने बातें बताई हैं, क्या होती है एपिलेप्सी, क्या होता है सीजर, क्या होते हैं कन्वर्जन्स। ठीक है, यहाँ पे थोड़ा डिस्कस करते हुए चलेंगे, बट वहां पे और ज्यादा डिटेलिंग में। और वो लेक्चर अगर मेरा देख चुके हो तो अब यहां पर कुछ चीजें में मैच हो जाएंगी, तो चीजें बहुत ज्यादा क्या हो जाएंगी, आसान हो जाएंगी। ड्रग्स मैच करेंगे, क्लासिफिकेशन मैच करेगा, तो पढ़ना बड़ा ही अच्छा लगता है फिर। ठीक है, तो देखो एपिलेप्सीज क्या होती है, these are the group of disorder. ये डिसऑर्डर का एक ग्रुप है, एक सिंगल चीज नहीं है। एपिलेप्सी जो है कई सारी चीजों से मिलकर बनी हुई है। और किसका है ये? Of the CNS characterised by the paroxysmal cerebral dysrhythmia. Paroxysmal, paroxysmal हो जाता है कोई चीज जब हमारे कंट्रोल में नहीं होती और बहुत ज्यादा होती है। मान लो आपको बहुत ज्यादा खुशी है तो इमोशंस बहुत ज्यादा निकल रहे हैं, बहुत ज्यादा दुख है तो दुख बहुत ज्यादा निकल रहा है। तो इसी टाइप से कोई चीज जो हमारे कंट्रोल में नहीं है, सेरेब्रल वाला जो पार्ट होता है दिमाग का, वहां पे डिसरिथमिया हो जाता है। जो रिदम चल रहा होता है वहां पार्ट में, आ, एक तरह से कह लो कि इलेक्ट्रिकल इंपल्स का जो रिदम चल रहा होता है वो बहुत ज्यादा एकदम से होने लगता है। ठीक है, मैनिफेस्टिंग एज अ, और ये समझ में कैसे आता है, ये जब बहुत ज्यादा रिदम बिगड़ जाता है, बहुत तेजी से कंडक्शन स्टार्ट हो जाता है, तो ये चीज अपने आप को एक्सप्रेस कैसे करती है, as a brief episode seizure, दौरा पड़ता है हमें, ठीक है ना। अच्छा, जब दौरा पड़ता है तो हम लोग थोड़ा ऐसे ऐसे कई बार होता है, और कई बार हाथ पैर हिलते डुलते हैं, बॉडी बहुत ज्यादा हिलती है। सीजर्स ऑफ लॉस और डिस्टर्बेंस, है ना, एपिसोड्स ऑफ लॉस, लॉस हो जाएगा, कुछ चीजें ध्यान नहीं रहती है, डिस्टर्बेंस हो जाती है। क्या हो जाएगा, लॉस और डिस्टर्बेंस ऑफ कॉन्शियसनेस। क्या हो रहा है हमारे आसपास, थोड़ी देर के लिए हम लोग क्या हो जाते हैं, मूर्छित हो जाते हैं, बेहोश टाइप के हो जाते हैं, बॉडी हिलती रहती है। विद और without characteristic of body movement. ज्यादातर तुमने देखा होगा जब होता है तो हाथ पैर हिलते हैं, ठीक है ना, ऐसे फड़फड़ाते हैं। ये जो बॉडी का मूवमेंट होता है, अगर केवल बंदा गिर गया है, है ना, दौरा सा पड़ गया तो कोई दिक्कत नहीं है। साथ साथ में अगर बॉडी भी हिल रही है, उस बॉडी के हिलने को हम लोग क्या बोलते हैं, कन्वर्जेंस बोलते हैं। तो जो एपिलेप्सी है वो कहीं ना कहीं कई सारी चीजों का मिक्सचर होता है। खाली सीजर पड़ सकता है, सीजर कन्वर्जन एक साथ आ सकते हैं, ठीक है ना। तो कहीं ना कहीं जो कन्वर्जन हम लोग एंटी कन्वर्जेंस पढ़ेंगे वो कहीं ना कहीं एपिलेप्सी का ही पार्ट है। ये बात क्लियर हुई? और डिटेल में जाना है, कौन सा देखना है, pharmaceutical chemistry, D pharma first year, chapter 5 lecture 4, ठीक है। थोड़ा सा मेरा आवाज गला गड़बड़ चल रहा है, ठीक है ना, तो थोड़ा सा गड़बड़ आ सकता है, <coughs> कोशिश कर रहा हूं मैं बात आवाज क्लियर निकले। Anti convulsants also known as anti epileptic drugs और एंटी सीजर ड्रग्स, वो कहीं ना कहीं सारी चीजें आपस में मैच करती हैं, क्योंकि एक ही चीज के कन्वर्जेंस होते ही क्यों है, क्योंकि एपिलेप्सी हो रही है। ओके, कारण क्या है, कॉज ऑफ कन्वर्जन, मैंने वहां पे भी दिया है, यहां पे भी दे दिया है। फायरिंग ऑफ न्यूरॉन्स, मैंने बताया ना यहाँ पे पारऑक्सिमल, पारऑक्सिमल मतलब क्या, बहुत तेजी से न्यूरॉन फटाफट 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 क्या होता है, कंडक्शन स्टार्ट होता है। The process of normal neuronal firing takes place as a communication between neurons through electrical impulses and neurotransmitter, ठीक है। कह रहा है the process of normal neuron, neuronal firing, sorry firing, जो फायरिंग का मतलब होता है एक तरह से जो <clears throat> इंपल्स जनरेट हो रही है। तो नॉर्मल जो न्यूरोनल न्यूरोनल फायरिंग है वो होती है एज ए कम्युनिकेशन, कम्युनिकेशन होता रहता है हमारे दिमाग में, सारे ब्रेन्स के पार्ट में आपस में, between neurons through the electrical impulses and neurotransmitter, ठीक है। तो इलेक्ट्रिकल इंपल्स और न्यूरोट्रांसमीटर, हम लोग न्यूरोह्यूमोरल वाला पार्ट हम लोगों ने पढ़ा था। न्यूरोह्यूमोरल में क्या था, किस तरीके से एक न्यूरॉन से दूसरे न्यूरॉन में हमारे जो इलेक्ट्रिकल इंपल्स है ट्रांसफर होते थे, वो वाला पार्ट भी यहां चल रहा है। अब ड्यूरिंग ए सीजर, जब सीजर होगा, न्यूरॉन्स may fire as many as 500 times a second, 500 गुना ज्यादा तेज चलने लगते हैं ये, much faster than the normal rate, normal rate से ज्यादा तेज हो जाता है, of about 80 times a second, ठीक है ना, much faster than the normal rate of 80 गुना, ठीक है ना, मतलब 500 as many as 500 times a second, ठीक है ना। जो न्यूरॉन्स होते हैं वो 500 500 टाइम्स फायर होते हैं और जो रफ्तार होती है वो 80 गुना बढ़ जाती है। During a seizure the epileptic neuron undergo a prolonged depolarization. अब डीपोलराइजेशन क्या होता मत बोलना, भूल गए हो तो फटाफट न्यूरो ह्यूमरल ट्रांसफर जाओ, वहां पे जो मैकेनिज्म ऑफ कंडक्शन था, रिपोलराइजेशन डीपोलराइजेशन सब समझाया मैंने। अब मैं यहां पे इसको समझाने लगूंगा तो टॉपिक बहुत लेंथी हो जाएगा, ठीक है। वीडियो यहीं रोक दो, जिन लोग जो लोग भूल चुके हैं वीडियो यहीं पॉज कर दो, कोई फायदा नहीं है, चीजें फिर समझ में नहीं आती हैं, ठीक है ना। तो जहां दिक्कत लगती है उसको वहां रोक दो, मैं बताता भी चलता हूं कहां पे जाके पढ़ना है। इसी को कहते हैं रिवीजन। जहां दिक्कत तुरंत वहां चीजें रोक करके वापस खोल लो, अपने नोट्स वगैरह जो भी कुछ है, वीडियो नहीं देखना मत देखो, तो वापस तुम्हारे नोट्स होंगे ना उसको फटाफट खोल लो, ठीक है ना। डीपोलराइजेशन रिपोलराइजेशन सब बताया था मैंने। तो यहाँ पे क्या प्रोलॉन्ग, जो डीपोलराइजेशन वाला पार्ट होता है प्रोलॉन्ग जो होता है लंबा हो जाता है, काफी देर तक वो डीपोलराइज रहता है।
ठीक है, with continuous burst of action potential, और लगातार क्या एक्शन पोटेंशियल बना रहता है, लगातार न्यूरॉन की फायरिंग होती रहती है, without an inter, intervening repolarize, वो दोबारा से रिपोलराइज होता ही नहीं है जल्दी, पता ना, डीपोलराइज रिपोलराइज एक्शन पोटेंशियल सब समझाया था मैंने, ठीक है। अब क्लासिफिकेशन बेटा हम लोगों ने वहां पे भी किया था और ये यहाँ पे भी ऐसे बार्बिट्यूरेट है, फिनोबार्बिटोन है, हाइडेंटोइन, फिनाइटोइन काफी ज्यादा फेमस है, देन सक्सीनिमाइड आ जाते हैं, ठीक है, डीऑक्सी बार्बिट्यूरेट है, इमिसो, तरीका वही है, एक दो, मतलब अगर जैसे कितने यहाँ पर एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ दस, दस याद नहीं करने तो कुछ खास खास हैं, जैसे कि एक हाइडेंटोइन पक्का याद रखेंगे, ठीक है ना, वालप्रोएट सोडियम ये एक इंपॉर्टेंट है, क्लोनाजिपाम बेंजोडाइजेपिन वाला इंपॉर्टेंट है, <clears throat> लैमोट्रीजिन ये भी इंपॉर्टेंट है हमारे पास, देन वीगाबैट्रिन न्यूअर ड्रग्स में आ जाते हैं हम लोग, गाबापेंटिन, ये कुछ ऐसे हैं, एक फिनोबार्बिटोन हो गया, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ, ये सात आठ कैटेगरी तो मतलब सभी इंपॉर्टेंट है, कहीं ना कहीं सारे ड्रग जो हैं उसके लिए इंपॉर्टेंट है, सब डिस्कस होने हैं, डिस्कस तो सारे नहीं करेंगे, उनकी डोज डिस्कस करेंगे, तो एक तरह से सभी इंपॉर्टेंट है, सभी कहीं ना कहीं काम में आते हैं हमारे। तो तरीका मैंने बताया, सबसे पहले क्या याद करना है क्लासिफिकेशन में, हमें सबसे पहले हेडिंग याद करनी होती है। पहली हेडिंग बार्बिट्यूरेट, हाइडेंटोइन, ठीक है ना, सीक्वेंस में याद कर लो, बी डी एच आई है, या ए को आई कर लो, जैसे मर्जी चाहे वैसे याद कर लो। सबसे पहले हेडिंग याद की जाती है। सक्सिनिमाइड आ गए यहाँ पर ये, देन बेंजोडाइजेपिन, ये तो कॉमन है, पाम पाम वाले पीछे ही पढ़ रहे थे हम लोग, ठीक है, तो पाम पाम वाले कॉमन आ गए यहाँ पे भी, ठीक है, दिमाग को शांत करते हैं, पता ही है ये चीज। न्यू ड्रग्स आ जाएंगे, इनको अलग से इसमें एक जो याद रखेंगे, ये वीगाबैट्रिन काफी इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ठीक है, जो जो मैं मार्क कर दे रहा हूं वो तो तुम्हें पक्का एग्जाम्पल के तौर पे याद करने ही करने हैं। फिनाइटोइन आ गया, देन कार्बामेजिपिन आ गया, <coughs> इसके तो तीनों ही है, लेकिन इसको क्लोनाजिपाम आ गया, इसमें भी सारे इन, इन, याद कर लें, क्लोनाजिपाम इंपॉर्टेंट है। देन वालप्रोएट सोडियम आ गया या वेल्प्रोइक एसिड आ गया, लेमोट्रिजीन, इसमें विगाबैट्रिन आ गया, इसमें गाबापेंटिन आ गया, ठीक है ना। ये कुछ इंपॉर्टेंट है ड्रग, इनके बारे में तुम्हें पता होना चाहिए, ठीक है। क्वेश्चन में फिर बताता हूं कैसा आता है, वो बोल देगा बताओ लैमोट्रिजीन इज, नीचे लिख देगा डायूरेटिक, एंटी कन्वर्जेंट, हाइपोग्लाइसेमिक, ऐसे करके दे देगा। अब हमें पता होना चाहिए लेमोट्रिजीन क्या होता है, एंटी कन्वर्जेंट होता है। इसीलिए मैंने कहा कि ये ड्रग कहीं ना कहीं ये चीज कहां काम आ रही है। अब अगर फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री याद है तो क्लासिफिकेशन के अंदर ड्रग्स जो मेन मेन ड्रग्स हैं वो तुमको याद होंगी। क्लियर है बातें? आगे आते हैं। फार्माकोलॉजिकल एक्शन की अगर हम बात कर लें तो हमारी बॉडी में वही इफेक्ट करते हैं, ये हमारे कन्वर्जन्स को रोकते हैं, ठीक है, यानी कि एंटी कन्वर्जेंट का काम करते हैं, एंटी एपिलेप्टिक का काम करते हैं, एंटी सीजर का काम करते हैं ये, ठीक है ना। Phenytoin is not a global CNS depressant, ये मतलब हर बार एक सीएनएस डिप्रेसेंट की तरह काम नहीं करता। हमारे है ना कई सारी ब्रीड है पूरी all over world, Indians, Chinese, Negroes, American, हर किसी की बनावट में थोड़ा सा अंतर है। तो ये ग्लोबल सीएनएस डिप्रेसेंट नहीं है, यानी कि हर किसी के ऊपर ये सीएनएस डिप्रेसेंट की तरह काम नहीं करता।
Only mild sedation occur at the therapeutic dose. जो हम डोज देते हैं थेरेपेटिक वाली ठीक करने के लिए, उसमें हल्का सा सेडेशन आता है। पता है ना सेडेटिव और हिप्नोटिक्स, याद है? भूल गए, लास्ट लेक्चर पढ़ाया था, ठीक है। ओवरडोज में cause fall in BP and arrhythmia. अगर ओवरडोज हो जाएगी तब जरूर बीपी गिर सकता है, एरिथमिया हो सकता है। तो इसमें फार्माकोलॉजिकल एक्शन बहुत ज्यादा नहीं है, वही गिने चुने इफेक्ट है। तो यहां पर हमारे पास ये वाला पार्ट इजी हो जाता है। अब डोज वाली बात करें तो जो इंपॉर्टेंट है वो मैंने स्टार्टिंग में ही लिख दिया इसमें, क्योंकि बहुत सारे डोज थे बन रहे थे, जैसे कि डाइजीपाम आ गया, ठीक है ना। याद रखेंगे first line of drug for emergency control, ठीक है ना, first line drug for emergency control of convulsion. Example क्या है? स्टेटस एपिलेप्टिकस। ये भी मैंने बात की थी, क्या होता है स्टेटस एपिलेप्टिकस? जब एक दौरा खत्म हो उससे पहले आदमी होश में आए, दूसरा दौरा स्टार्ट हो जाता है, खतरनाक वाला स्टेज होता है। टिटनेस है, एक्लेम्पसिया है, कन्वर्जन, ड्रग पॉइजनिंग हो जाए, कोई ऐसा ड्रग जो कन्वर्सेशन लेके आता है, ठीक है ना। फॉर दिस पर्पज हम लोग क्या करते हैं, पॉइंट जीरो टू से point zero three M G पर K G slow IV injection देते हैं, और उसके बाद रिपीटेड डोज एज रिक्वायर्ड, जैसे जरूरत होती है देते रहते हैं। मैक्सिमम हंड्रेड एमजी पर डे तक दे सकते हैं, इससे ज्यादा नहीं देनी है, ठीक है ना। Then लोराजीपाम आ गया हमारे पास, हम्म, ठीक है, लोराजीपाम आ गया, देन फिनाइटोइन आ गया, कार्बामाजेपिन आ गया, लैमोट्रिजिन आ गया। This is a newer anticonvulsant having carbamazepine like action, ठीक है, बाद बाकी सब चीजें सेम है। ओके, गाबापेंटिन स्टार्ट करेंगे, ये सब शुरू हुआ, ठीक है। आप सबके डोज दे रखे हैं, डोज तो देखो याद करनी पड़ेगी, ठीक है ना। स्टार्टिंग की चार पांच डाइजीपाम, लोराजीपाम, फिनाइटोइन है, फिनाइटोइन भी इंपॉर्टेंट है, डाइजीपाम भी इंपॉर्टेंट था, ठीक है। प्लस इसमें एक और चीज इंपॉर्टेंट थी कि ये फर्स्ट लाइन ऑफ ड्रग है हमारे लिए। बात बाकी इसमें च-, इसके अलावा याद कर लोगे जो तुम्हें पसंद है, ठीक है। इसमें एक आध जगह मैंने शायद कोई बातें लिखी हैं, मेरे को ध्यान नहीं आ रही है, ठीक है, शायद वही बात थी, क्लियर है, ठीक है। तो डोज हमें पता ही है, डोज अब याद करने का तरीका समझ ही रहे हो, ये वाला पार्ट क्या होता है, याद करने वाला ही होता है, यहाँ समझाने जैसा कुछ नहीं है, ठीक है। तो सेकंड हेडिंग अपनी क्या हो गई, डोज हो गई, सॉरी फोर्थ हेडिंग हो गई ये। अब जैसे वाल्प्रोइक सोडियम है, ये इंपॉर्टेंट है तो इसको याद पक्का करोगे, ठीक है ना। अब इंडिकेशन की बात करते हैं, तो इंडिकेशन हम सबको पता है क्या पढ़ रहे हैं, एंटी एपिलेप्टिक, तो हमको प्रिवेंशन और कंट्रोल ऑफ सीजर रोकने में काम आएगा। कब कब इस्तेमाल करेंगे, long term maintenance treatment of epilepsy, बहुत लंबे समय से एपिलेप्सी है तो उसको ठीक करने के लिए। Acute treatment of convulsions and status epilepticus, अभी बीमारी का नाम लिख दिया एपिलेप्ट, स्टेटस एपिलेप्टिकस। ब्रेन सर्जरी और हेड इंजरी, प्रोफाइलैक्टिक एईडी, ठीक है ना। तो एंटी एपिलेप्टिक ड्रग थेरेपी है ये। एईडी क्या है, एंटी एपिलेप्टिक ड्रग थेरेपी। जब ब्रेन सर्जरी वगैरह होती है तो कई बार हल्का सा दौरा वौरा सा पड़ता है, क्योंकि ब्रेन की सर्जरी हो रखी होती है, तब हम इसका इस्तेमाल कर लेते हैं। तो यहां पे जब थोड़ा सा दिमाग लगाओगे अपना तो इंडिकेशंस वगैरह बड़ा कॉमन कॉमन से तीन चार वगैरह अपने लिख सकते हो, ठीक है ना। कॉन्ट्रा इंडिकेशन में जनरली वही सारी बातें आ जाती हैं, देख लें अगर तो। देखो यहां पर मैंने <coughs> ड्रग वाइज लिख दिया है, तुम लोग चाहो तो ड्रग वाइज याद कर लो, या बताता हूं क्या करना है। Phenytoin is a contraindicated in patient with sinus bradycardia.
ठीक है, with sinoatrial block, with Adams Stokes syndrome, with second and third degree atrioventricular block during pregnancy and lactation. अब तुम लोग यहां पे क्या कर सकते हो, यहीं पर कॉन्ट्राइंडिकेशन में फिनाइटोइन को छुपा दो। कौन कौन सा, किस किस केस में नहीं इस्तेमाल करेंगे, ब्रैडीकार्डिया में इस्तेमाल नहीं करेंगे, देन, uh, साइनो आर्टेरियल ब्लॉक में इस्तेमाल नहीं करेंगे, एडम्स स्टोक में इस्तेमाल नहीं करेंगे, ठीक है ना, सेकंड और थर्ड डिग्री आर्ट्रियोवेंट्रिकुलर ब्लॉक में इस्तेमाल नहीं करेंगे, देन प्रेगनेंसी में इस्तेमाल नहीं करेंगे और लैक्टेशन के समय इस्तेमाल नहीं करेंगे। तो छह पॉइंट यही बन गए हमारे। ऐसे लिख दो। जब एक जनरल क्वेश्चन आता है कि इसका कॉन्ट्राइंडिकेशन लिखो, या तो ड्रग के साथ लिख दो, ड्रग को नहीं लिखना तो ऐसे छह पॉइंट बन जाएंगे। इसी तरह इथोटोइन या पिगोनोन में क्या contraindicated in patient with hepatic abnormalities, या सिंपल लिख सकते हैं हम लोग, सातवां पॉइंट बना देंगे, किसमें इस्तेमाल होगा, नहीं करना है हमें, या बहुत ही सोच समझ के करना है, या फिर कोशिश करने का किसी को हेपेटिक एबनॉर्मेलिटी है तो वहां इस्तेमाल करने से बचें या ना करें। तो हेपेटिक एबनॉर्मेलिटी यानी कि अगर इस पेशेंट को हेपेटिक एबनॉर्मेलिटी ना होती तो हम बेधड़क इस्तेमाल कर सकते थे, ठीक है। Succinimides are contraindicated in patient with bone marrow depression, ये आठवां पॉइंट आ जाएगा। कहां पर इसका कॉन्ट्राइंडिकेशन है, बोन मैरो डिप्रेशन है तो इस्तेमाल नहीं करेंगे। हेपेटिक और रीनल फेलियर देखो यहां पे भी कॉमन आ गया। Carbamazepine is contraindicated in patient with bone marrow depression, ये भी कॉमन हो गया। और हेपेटिक और रीनल इंपेयरमेंट ड्यूरिंग प्रेगनेंसी। तो कहीं ना कहीं ये आठ नौ पॉइंट बन जाते हैं हमारे पास। ड्रग के नाम नहीं लिखने मत लिखो, ड्रग के नाम के साथ याद करने की क्षमता है तो ड्रग के नाम के साथ याद कर लो। मैं हमेशा कहता हूं बिल्कुल लकीर का फकीर नहीं बन जाना है, स्मार्ट वर्क करना है। मेरी इन बातों को भी तोड़ना है इस तरीके से कि मैक्सिमम पॉइंट बन जाए और हम लोग एग्जाम में इजिली लिख पाए। वेल्प्रोइक एसिड या Depakote is not administrated to patient with renal impairment. तो कितनी चीजें आ गई यहां पर, बोन मेरो, हेपेटिक आ गया, प्रेगनेंसी आ गया, रीनल, रीनल मतलब समझते हो ना, किडनी, किडनी गड़बड़ कर रही है हमारी। ड्यूरिंग प्रेगनेंसी ऑक्सीकार्बाजेपिन में एक्सेबरेट डिमेंशिया, ये एक पॉइंट अलग हो गया, यहीं पे आ गया, इसको यहां अलग होना चाहिए था। जो ऑक्सीकार्बाजेपिन है मे एक्सेबरेट डिमेंशिया, डिमेंशिया जो होता है भुलक्कड़पन को, उसको एक्सेबरेट कर सकता है, एक्सेबरेट कर सकता है, बढ़ावा दे सकता है। क्लियर है? तो ये जो टॉपिक था, अगर फट, तुम लोग फटाक से इसको फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री को रिवाइज कर लिया होगा तो ये बड़ा आसान लगा होगा, ठीक है, बहुत फटाक से समझ में आ गया होगा, इसमें और ज्यादा कुछ नहीं है। और ये अपना mind nurture app की बातें आ गई हैं, तो कुछ नहीं है इन चैप्टर्स में, सिर्फ हमें क्या करना। अब मैं देखो आ, फर्स्ट ईयर का पेपर तुम लोग दे चुके हो, प्लस मैंने डिस्कस भी किया है। हमें जो सिलेबस के हिसाब से जो हेडिंग्स है ना, वो छह छह हेडिंग है, उनके हिसाब से चलना है। फार्माकोलॉजिकल एक्शन पढ़ने हैं, ठीक है ना, मोड ऑफ एक्शन है, मैकेनिज्म ऑफ एक्शन, मैकेनिज्म ऑफ ड्रग के बारे में कोई जिक्र नहीं है। और मैं दो पेपर डिस्कस भी करता चल रहा हूं, वहां पे भी नहीं आया हमारे पास लास्ट टाइम। तो बिल्कुल अपना सिलेबस से चिपक के चलें, ठीक है, एक्स्ट्रा ना पढ़ें, इजीली पास हो जाओगे और मस्त नंबर आएंगे, है ना। तो ये मेरा नंबर है और ये mind nurture app है जिसकी तुम्हें हेल्प है, किसी की भी हेल्प पड़ती है उसका मदद लो और रिवीजन करते रहो, पढ़ते रहो। All the best.